ओम शांति। 31 जनवरी अव्यक्त बाप दादा का आगमन हुआ। बहुत गहरे प्रैक्टिकल जीवन में सफल होने वाले उसकी विधि क्या हो, ऐसे गुह्य महावाक्य हैं। तुम सभी ब्राह्मण कमल आसनधारी हो। बहुत सुंदर शब्द। जो कमल आसनधारी वही राज सिंहासनधारी। कमल आसन का अर्थ है न्यारे और प्यारे। जितना समय जो कमल आसनधारी बने, थोड़ा समय बने तो थोड़ा समय राज मिलेगा, लंबा समय बने तो लंबा समय यानी अनेक जन्म राज मिलता रहेगा। ब्रह्मा बाबा भी कमल आसनधारी बने, देवताओं को भी कमल आसन पर दिखाते हैं। तो बाबा कह रहे तुम्हें चार बातों में न्यारे और प्यारे बनना है। कमल आसन का अर्थ ही होता है जैसे कमल पानी में रहते हुए उससे न्यारा रहता है। हम संसार में रहते, सेवाओं में रहते न्यारे और प्यारे बन जाएं। जितने हम न्यारे बनते हैं उतने ही सर्व के और बाप के प्यारे बनते हैं। तो पहला न्यारापन है देह से न्यारापन। मैं आत्मा हूं। कौन सी आत्मा हूं? देह भान बिल्कुल छूटता जाए। जैसे मनुष्यों को देह भान नेचुरल है, ऐसे ही तुम्हारा आत्माभिमानी स्वरूप नेचुरल होता जाए। जैसे ब्रह्मा बाबा को अपना फरिश्ता स्वरूप और भविष्य देव स्वरूप स्पष्ट सामने रहता था, नशे में रहते थे, निश्चय में रहते थे, वैसे ही तुम्हें भी निरंतर देह से न्यारे होने का अभ्यास करना है। दूसरा न्यारापन है देह के संबंधों से। देखिए, संबंधों में हम सब सदा ही रहते हैं, उनमें हमारा लगाव रहता है, आसक्तियां ममत्व रहता है। लेकिन बाबा याद दिला रहे, दिवाली हुई होगी, दिवाली के बाद भैया दूज आई, तो जैसे भैया दूज माना भाई भाई, तो गृहस्थ में रहते आत्मिक दृष्टि में रहना, सब आत्माएं हैं, भाई भाई हैं। ऐसे अभ्यास में रहने से तुम देह के संबंधों में रहते उनसे न्यारे हो सकेंगे। दैहिक दृष्टि रहती है, ये मेरे हैं, मेरे बच्चे, मेरी पत्नी, मेरा पति, मेरे माँ बाप, तो तुम उनसे न्यारे नहीं हो पाते हो। आत्मिक दृष्टि में रहेंगे तो कमलासनधारी बन जाएंगे और सबका प्यार प्राप्त होगा आपको। परिवार वाले भी आपको बहुत प्यार करेंगे। और तीसरी बात, जिसको बाबा ने थोड़ा विस्तार ज्यादा दिया है। जो हमारे पदार्थ हैं, साधन हैं, उसको यूज करते भी न्यारे। अब साधन तो हमें यूज करते ही हैं, उनके बिना तो हम रह नहीं सकते। भोजन भी हमें खाना है और भी जो साधन हैं वो सब हमें यूज करने होते हैं, लेकिन योगी बनकर यूज करना, यूज किया और न्यारे हो गए, ऐसा ना हो कि भाई इसके बिना तो हमारा काम नहीं चलता, ये तो हमें चाहिए ही, ये नहीं। बाबा कह रहे थे तो उस समय थोड़ी पानी की दिक्कत हुई थी, तो बाबा कह रहे ये तो छोटा सा सीन था, पानी से बनी हुई वस्तु या अग्नि से बनी हुई वस्तु या और प्रकृति के साधनों से बनी हुई वस्तुएं नहीं रहेंगी तो उसके बिना भी तुम बहुत सुखी रहें। ये नहीं ये हमें अच्छा लगता है, नहीं, या इसकी इच्छा होती है। अगर हमें कुछ इच्छाएं होती हैं, ये चीज़ अच्छी लगती है, तो हम अच्छे नहीं बन पाएंगे, इच्छा के वश हो जाएंगे और कभी वो चीज़ हमें प्राप्त न हुई तो हमारी स्थिति डगमग हो जाएगी। बाबा ने बहुत अच्छा उदाहरण दिया कि देखो, यज्ञ में जानबूझकर शुरू में बाबा ने एक प्रयोग कराया पंद्रह दिन का, सभी को बाजरे का डोडा यानी रोटी और छाछ ही लेनी है। दमे के पेशेंट थे और कई पेशेंट थे, सबने वही ली। एक नशा था, निश्चय था, बाबा का प्रोग्राम आया है वतन से, दमे वाले भी ठीक हो गए। बाबा कह रहे हैं तो निश्चय और नशा ऐसी बड़ी चीज है। जब भक्ति में दिखाते मीरा ने जहर पिया, वो भी अमृत बन गया। तो बाबा कहा ये तो छाछ थी, ये नुकसान कैसे कर सकती है तुम्हें, सूखी रोटी भी तुम्हें मिलेगी, लेकिन निश्चय और नशे में रहोगे तो वो भी नरम रोटी अनुभव होगी, कोई अभाव ही फील नहीं होगा। परेशान तुम तब होते हो जब अपनी शान से परे हो जाते हो। तो बाबा में संपूर्ण निश्चय रखते हुए संतुष्ट आत्मा बनकर इन पदार्थों से भी न्यारे होते चले। भोजन खा रहे हैं, अच्छा खा रहे हैं, ठीक है, लेकिन उसमें आसक्त न हो जाएं। वस्त्र पहन रहे हैं, अच्छा मकान है, अच्छी कारें हैं, इलेक्ट्रॉनिक्स के साधन हैं, इन सब के भी अधीन न हो जाएं कि कल ये न रहें तो स्थिति बिगड़ जाए, डगमग हो जाए, इन सब से बचना है। और चौथा है अपने संस्कार स्वभाव से न्यारे। कई आत्माएं स्वभाव संस्कार को बदल ही नहीं पाती, अपने को ही सत्य समझती हैं। बाबा कह रहे हैं सत्य को सिद्ध करना ये भी जिद है।
ये राइट नहीं है, न्यारापन नहीं है। हाँ, सत्य को स्पष्ट कहना करना वो अलग चीज है, लेकिन सत्य के पीछे लगे रहे हैं, फिर एक झूठ बोल दिया तो हजार झूठ बोल रहे हैं। ये स्वभाव और संस्कार बदलने हैं, इनसे भी न्यारा रहना है, नहीं तो तुम्हारी महसूसता की शक्ति समाप्त हो जाती है। फिर बाबा सेवाधारियों से मिल रहे हैं, बहुत महिमा कर रहे हैं कि देखो ब्रह्मा भी अपनी संपूर्ण तपस्या में न्यारेपन में रहे। ये न्यारापन बहुत अच्छी तपस्या है, इससे परिवार के प्यारे बने रहे और शिव बाबा के भी प्यारे बने रहे और अपनी संपूर्ण स्थिति को प्राप्त कर लिया। सेवाधारियों से बाबा बात कर रहे हैं, तुम सेवा में आते हो, मधुबन अच्छा लगता है ना, योग अच्छा रहता है ना, तो जब भी कोई परेशानी आए तो मधुबन में पहुंच जाना, मन से पहुंच जाना, तो वाइब्रेशंस मिल जाएंगे। इस तरह बाबा सभी में बल भर रहे हैं। बाबा तुम्हारे साथ है, तुम्हें बाप समान बनना है, एक अच्छी तपस्या करनी है। ऐसी सुंदर प्रेरणाएं देते हुए बाबा ने सभी को ऐसे कमल आसनधारी आत्माओं को बहुत अच्छी दृष्टि दी और याद प्यार दिया। वरदान है समझदार बन, तीनों तरह की सेवा करने वाले सफलता मूर्त बनो। जैसे हम वाणी से ज्ञान देते हैं, लेकिन अगर मनसा के द्वारा पावरफुल वाइब्रेशंस भी हों तो सहज सफलता होगी। तो मन वचन कर्म तीनों की सेवाएं हमारी साथ साथ चलनी चाहिए। ऐसे नहीं स्थूल कर्म में बिजी हो गए तो हमारे वाइब्रेशंस, हमारी शुभ भावनाएं, हमारी श्रेष्ठ वृत्ति के वाइब्रेशंस हमें भूल गए या वो कमजोर रह गए या हम क्रिएट न कर पाए। तो सेवा भी करें, स्थूल ज्ञान भी दें और मनसा के द्वारा पावरफुल वाइब्रेशंस भी फैलाएं, तो हर जगह चाहे लौकिक प्रवृत्ति हो या अलौकिक सेवा, सफलता प्राप्त होती रहेगी। स्लोगन भी बड़ा सूक्ष्म और बड़ा गुह्य है। अपने मन वचन कर्म से सभी को खुशी, शांति और शक्ति का अनुभव कराना ही महान आत्माओं की मानता है। तो आज हम अपने को चेक करेंगे, हम कितने न्यारे हुए हैं। हमारे जीने का हमने कोई आधार तो नहीं बना लिया, बिल्कुल निराधार। और बार बार अभ्यास करेंगे, मैं आत्मा इस देह से न्यारी हूँ, भ्रकुटी सिंहासन पर विराजमान हूँ, स्वराज्य अधिकारी हूँ। न्यारेपन की गुड फीलिंग करेंगे, बार बार करेंगे तो बाकी सब चीजों से भी न्यारापन स्वतः ही होता जाएगा। ओम शांति।
To watch Peace of Mind channel videos on YouTube, subscribe us on youtube.com slash TV Peace of Mind. Just a click for a peaceful life.